दोस्तों, कुछ दिन पहले YouTube के comment बॉक्स में एक भाई ने ना मुझसे एक सवाल पूछा। उस भाई का सवाल ऐसा था कि उस भाई ने मुझसे ऐसा पूछा कि भाई मुझे ना एक औरत है जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और मुझे ऐसा लगता है कि उस औरत की उम्र ना शायद 35 से लेकर 40 के बीच में हो सकती है और वो औरत ना दिखने में इतनी सुंदर है, इतनी सुंदर है ना कि मुझे उसको देखकर ऐसा लगता है कि काश ये औरत मेरे ज़िंदगी में होती। पर भाई उसका जो पति है ना वो साला बेवड़ा है, मतलब वो हमेशा ना दारू पी के अपने घर पे ऐसा ही पड़ा रहता है और इसकी ही वजह से उसके बीच में और उसके औरत के बीच में हमेशा झगड़ा, मारपीट ऐसी चीज़ें होती रहती है। पर मुझे ना उस औरत को कैसे भी करके पटाना है, तो मुझे कोई ना कोई तरीका बता। दोस्तों जब मैंने भाई का सवाल पढ़ा ना तो मुझे ऐसा लगा कि ए भाई ने जो सवाल पूछा है ना, ये सेम सवाल मेरे बाकी भी भाइयों के दिमाग में कभी ना कभी तो आता होगा। तो दोस्तों मैंने ऐसा सोचा कि इस टॉपिक के ऊपर एक स्पेशल डेडिकेटेड वीडियो बना के आप सभी को इसका जवाब दे दूंगा। दोस्तों अगर आपको इसके बारे में जानना है ना तो आज का वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा, क्योंकि आधा अधूरा वीडियो देखने से आपको कुछ भी समझ नहीं आने वाला। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। दोस्तों देखो, अगर आपको किसी भी ऐसी औरत को पटाना है जिसकी मतलब उम्र 35 से लेकर 40 के बीच में है और उसका पति ना एकदम बेवड़ा है, तो आपको सबसे पहला जो काम करना है और दोस्तों कौन सा करना है कि उस औरत के लवर बनने से पहले उसके अच्छे दोस्त बनो। क्या बोला मैंने? उस औरत के लवर बनने से पहले उसके अच्छे दोस्त बनो। दोस्तों इसका मतलब क्या है कि दोस्तों जो औरत होती है ना, औरत मतलब औरत वो ना दोस्तों अपना दिल हल्का करने के लिए उसको कोई ना कोई पुरुष चाहिए होता है और दोस्तों हमेशा वो पुरुष ना उसका पति ही होता है। पर अगर किसी भी मतलब कंडीशन में अगर उसका पति अच्छा नहीं हुआ, मतलब अभी जो आपने मुझे बताया कि उसका पति ना बेवड़ा है, तो बेवड़े पति के सामने वो अपना दिल हल्का बिल्कुल भी नहीं कर सकती। तो ऐसे स्थिति में ना दोस्तों वो औरत किसी दूसरे पुरुष की खोज करती है और वही पुरुष आपको दोस्तों बनना पड़ेगा। आपको ना दोस्तों उसका इतना अच्छा दोस्त बनना पड़ेगा कि वो अपनी सभी बात आपको बता सके, वो अपना दिल आपके सामने हल्का कर सके। तो दोस्तों अभी आप मुझको ऐसा बोलोगे कि भाई औरत के साथ दोस्ती कैसे करे, तो दोस्तों देखो औरत के साथ दोस्ती कैसे करे, तो दोस्तों ये टॉपिक ना ये थोड़ा डिफरेंट है। अगर आपको इसके बारे में वीडियो चाहिए तो आप नीचे comment बॉक्स में मुझे बोल सकते हो, मैं उसके ऊपर भी एक स्पेशल वीडियो बना के आप सभी को इसका जवाब दे दूंगा। तो फिलहाल दोस्तों मैं आपको इतना ही बताना चाहता हूं कि उस औरत के ना इतने अच्छे दोस्त बनो कि वो औरत ना अपना सभी दिल आपके सामने हल्का कर सके। और उसके बाद दोस्तों जो दूसरे प्रकार का आपको काम करना है और दोस्तों कौन सा करना है कि जब आप उस औरत के अच्छे दोस्त बन जाओगे तो दोस्त बनने के बाद ना दोस्तों जानो कि उसका पति उसके लिए क्या नहीं करता। जी हाँ, क्या बोला मैंने? उसका अच्छा दोस्त बनने के बाद आप यह बात जानो कि उसका पति उसके लिए क्या क्या चीज़ें नहीं करता। दोस्तों इसका मतलब क्या है कि जब आप उसके दोस्त बनोगे ना तो औरत ना दोस्तों खुद ब खुद आपको मतलब ऐसा बताएगी कि जो मेरा पति है ना वो मतलब ऐसा है वैसा है, मुझे कभी शॉपिंग करने के लिए नहीं लेके जाता, मुझे कभी मतलब होटल में खाना खिलाने के लिए नहीं लेके जाता, मुझे कभी भी थिएटर में पिक्चर देखने के लिए नहीं लेके जाता, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो दोस्तों आपको दोस्तों क्या करना है कि जो उसका पति उसके लिए नहीं करता तो वो चीज़ें ना दोस्तों आपको उस औरत के लिए करनी है। दोस्तों इससे क्या होगा कि जब आप उसके लिए वो चीज़ें करोगे जो उसका पति उसके लिए नहीं करता तो वो औरत ना अंदर ही अंदर ऐसा सोचेगी कि जो मेरा पति है ना वो भी मतलब ये चीज़ें नहीं करता, पर ये बंदा मेरे लिए इतना कुछ कर रहा है। और ये सोचने के बाद ना दोस्तों वो औरत ना धीरे धीरे आपकी तरफ दोस्तों अट्रैक्ट हो जाएगी। तो दोस्तों ये दूसरा काम है। और उसके बाद दोस्तों जो तीसरा काम है और दोस्तों कौन सा है कि जब आप उस औरत के साथ रहोगे तो उसने बनाए हुए खाने की, उसके सुंदरता की और उसके स्वभाव की तारीफ हमेशा दोस्तों करते रहो। जी हाँ, क्या बोला मैंने? उसके खाने की, उसके सुंदरता की और उसके स्वभाव की। दोस्तों इसका मतलब क्या है कि अगर फॉर एग्जाम्पल उस औरत ने आपको कोई भी खाना खाने के लिए दिया तो उसका खाना खाते समय ना दोस्तों आपको उसको ऐसा बोलना है कि यार क्या खाना बनाया है आपने, एकदम टेस्टी है, आपके हाथों में जो स्वाद है ना वो स्वाद फाइव स्टार होटल को भी पीछे छोड़ देता है, आपका जो स्वभाव है ना वो बहुत अच्छा है, आप ना दिल से बहुत अच्छी हो, आप मतलब आपकी जो आंखें हैं ना उन आंखों को देखकर मुझे ऐसा लगता है कि मैं आपके आंखों में डूब जाऊं, आपकी आंखें ना एकदम नशीली है। मतलब दोस्तों आपको ना ऐसी तारीफ उसके सामने करनी है। दोस्तों इससे दोस्तों क्या होगा कि उसका पति है ना वो एकदम बेवड़ा है, तो दोस्तों वो एक सौ एक टक्का अपनी औरत की तारीफ इस तरह से बिल्कुल भी नहीं करता होगा। और अगर आपने इस तरीके से औरत की तारीफ कर दी तो वो औरत ना बहुत आपके ऊपर मतलब इंप्रेस हो जाएगी। दोस्तों मैं अभी आपको इस शब्दों में एक्सप्लेन दोस्तों बिल्कुल भी नहीं कर सकता। जब आप एक खुद उस औरत के सामने करोगे ना तो आप मुझे खुद बोलोगे कि भाई इसका फायदा होता है। दोस्तों अगर आप ये तीन काम अगर सच्चे दिल से करते हो ना तो एक सौ एक टक्का दोस्तों वो औरत ना आपके ऊपर इंप्रेस हो जाएगी। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।